Hello everyone, next show of YouTube channel में आपका स्वागत है एक अच्छी अपडेट निकल के आ रही है Atomic Minerals Directorate for Exploration and Research Department of Atomic Energy Government of India की कंपनी है इसमें Scientific Assistant और Technician की Vacancy का Notification दिया गया है जिसके लिए Diploma होना चाहिए आप लोग का Civil Mechanical Electrical में और ITI Different-Different Trades में तो आप लोग इस Form को भर पाएंगे तो चलिए Notification के कुछ Important Point को कवर करते हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर से कर दीजे लाइक साथ में कर दीजे इस वीडियो को शेयर और चैनल को कर लीजे सबस्क्राइब लेटेस टेकनिकल जॉब अपडेट के लिए AMD के तरब से Notification दिया गया है Advertisement No.1-2019 Scientific Assistant B Drilling के लिए 10 शिट का Notification है जिसके लिए Diploma होना चाहिए आपको लोग का Mechanical में Automobiles में Drilling में तो आप लोग इस Form को भर पाएंगे Minimum 60% Marks की requirement रखी गई है Scientific Assistant Surveyor की पोस्ट के लिए Diploma होना चाहिए या Civil में Surveyor Engineering में 3 साल का 68% Marks के साथ तो आप लोग eligible हैं Form भरने के लिए 2 सीट का Notification दिया गया है Scientific Assistant B Electrical के लिए 2 सीट दी गई है Electrical Engineering में आप लोगों का Diploma है तो आप लोग फॉर्म को भर पाएंगे 35,400 रुपए से Starting Salary रहेगी आप लोगों की और एक अच्छी salary मानी जाती है Technician B की जो पोस्ट है जिसके लिए 10 के बाद आप लोग का ITI होना चाहिए Diesel या Auto Mechanic में 14 सीट का Notification दिया गया है तो आप लोग eligible है Technician B Electrical में 4 सीट का Notification ITI होना चाहिए Electrical Trade में तो आप लोग फॉर्म को लिए eligible हो जाते हैं यहाँ पे age देख लिजिए 25,28 दिया गया है तो maximum age फॉर्म भरने की और इसका apply करने का link activate हो चुका है तो आप लोग apply कर पाएंगे minimum age रखी गई है एक एक दोजार बीस को 18 साल और salary आप लोग को मैंने बता दिया और application form 150 रुपए का है डिपलोमा वालों के लिए ITI वालों के लिए 100 रुपए का application piece है और आप लोग का proper exam लिया जाना है exam के बाद फिर आप लोग का selection होगा तो यहाँ पे उसकी list दी गई है आप लोग इसको देख सकते हैं आप लोग का return exam होगा और plus interview होगा scientific assistant B के लिए और technician B जिसके लिए ITI इलिजबल है उनके लिए pretty और advanced test लिया जाना है और 10.1.2020 इसकी last date रखी गई है और यहाँ पे आप लोग के लिए waiting list भी बनाई जाएगी जो की एक साल के लिए valid होगी अगर कोई लड़का एक साल के बीच में छोड़के जाता है तो आप लोग का selection हो जाएगा अगर आप लोग waiting list में रहते हैं यही थी कुछ जानकारी जो इस वीडियो में हम लोग ने बात किया उमीद करता हूँ कि जानकारी आप लोग को अच्छी लगी होगी तो वीडियो को like करके share जुरूर कर दीजिए और चैनल को भी subscribe कर लीजिए Thank you for watching this video